हेलो दोस्तों, welcome to my channel G4Tec. आज का मेरा वीडियो carrier ac remote के बारे में, इसका बेसिक फंक्शंस मैं आपको इस वीडियो में बताएंगे। बेसिक फंक्शंस, ओके। बाकी वीडियोस एक एक करके मेरा चैनल का चैनल में देखने से आपको मिलेगा। सबसे पहले AC remote, आप एसी, आप नया एसी ले लिया होगा तो नया एसी ले लेने से सबसे पहले ये चेक करना है एक बार, press on off button, on off button अपना मोबाइल के डायरेक्टली प्रेस करके एक बार प्रेस करो, अगर ये लाइट जल रहे तो आपका रिमोट काम कर रहे हैं। अगर फिर भी आप एसी का कुछ फंक्शन नहीं चल रहे तो आप एसी सर्विस सेंटर में देना है। ये ऑफ ऑन स्विच, इसके, अ, फिर आपको टेम्परेचर प्लस माइनस आपको कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं। टेम्परेचर प्लस माइनस इसमें कर सकते हैं एडजस्ट, ओके। फिर उसके बाद मोड बटन्स, सबसे डिफॉल्ट मोड ऑटो मोड होते हैं इसमें। देखिए ऑटो मोड दिख रहे हैं इसमें, auto mode, cool mode, dry mode, heat mode, fan mode, पांच मोड होते हैं। ऑटो मोड में अगर आप एसी ले लिया, आपको एसी के बारे में कुछ भी नहीं पता, तब ये ऑटो मोड में डाल, डाल के आप छोड़ देना, कहीं पे नीचे छोड़ देना, कहीं पे भी छोड़ देना, ठीक है। नहीं तो दूसरा बटन में प्रेस करने पे कहीं पे सेटिंग्स चेंज हो सकता है। कूल मोड, कूल मोड में आपको, आपको कुछ भी कर सकते हैं। कूल मोड में टेम्परेचर अप डाउन सेम जैसे ऑटो, ऑटो मोड। फिर फैन मोड इसमें काम करेगा, फैन आपको चला सकते हैं, fan, fan low medium high, तीन स्टेप्स में, चार स्टेप्स ऑटो, ऑटो मोड के, ऑटो मोड के साथ चार स्टेप में आप फैन चला सकते हैं। मोड, कूल मोड, ठीक है। ये मैं बेसिक फंक्शन से बता रहा हूँ, मैं एक्सप्लेन कर, करके नहीं बता रहे। उसके बाद ड्राई मोड, ड्राई मोड क्या के लिए? ड्राई मोड अगर आपको पसीना पसीना हो रहे तो सबसे पहले आप सारा दरवाजा बंद करके आप एक डेढ़ घंटे तक इसको चलाना है। इसको, इसको चलाने से उतना इलेक्ट्रिसिटी नहीं पड़ेगा, बहुत सस्ता में हो जाएंगे ये। तो डेढ़ घंटे के बाद आप फिर उसके बाद, फिर आप, आप मोड चेंज करना। इसमें क्या होता है, इसमें एसी डीह्यूमिडिफायर मशीन जैसा काम करेगा। डीह्यूमिडिफायर मशीन ये क्या है, एक आपका कमरे का पूरा पसीना जो पसीना पसीना जो होते हैं ना, उसी को जितना ह्यूमिडिटी है उसको एसी बाहर फेंक देंगे, तो आपको कूलिंग और आपको एकदम सबसे बढ़िया कूलिंग हो जाएगा।
तो उसके बाद हाँ ये ड्राई मोड अगर आप सबसे पहले आप ड्राई मोड चला लिया, ड्राई मोड एक घंटे चलाओ, उसके बाद आप सीधा ऑटो मोड या आपको कूल मोड में डालने से आपको फिर आप एसी तीन घंटे या चार घंटे के बाद एसी बंद करने के आप बंद करने के बाद भी कमरे में आपको चार पाँच घंटे तक वो कूलिंग रहेगा। ये है इसका फ़ायदा ड्राई मोड का, ठीक है। इसके बाद हीट मोड, हीट मोड देखिए, हीट मोड क्या होता है, एसी में एक हीट पंप होता है। हीट पंप के कारण आपको कमरा को वार्म करने के लिए अगर आप ना एसी, ये एसी का एसी का मॉडल्स में डिपेंड करते हैं। मेरा एसी ऑल वेदर एसी है। ऑल वेदर एसी मतलब ठंडा का और गर्मी का मौसम में एसी काम करते हैं। तो हीट मोड डालने में आपका रूम का टेम्परेचर ऊपर होते जाएगा हीट मोड, तो आपको एक कूल क्लाइमेट रूम में मिलेगा विंटर का मौसम में हीट मोड। ये फैन मोड, फैन मोड में सिर्फ फैन काम करेगा और कोई फंक्शंस काम नहीं करते। फैन मोड से चलाओ, देखिए ना, फैन फैन को आप एसी के जो अंदर फैन होते हैं ना, वो फैन को आपको कंट्रोल कर सकता है इसमें दबा के, सिर्फ वही वही चलता है, चलेगा और कुछ नहीं। फिर आपको इस इससे हटाने के लिए फिर मोड में प्रेस करना है, तब वापस आ गया ऑटोमेटिक मोड में। ये मैं कूल मोड में डाल दिया है। उसके बाद स्लीप मोड, स्लीप मोड यही होता है अगर छः घंटे सात घंटे के लिए कोई सो जाते हैं तो इसमें एक बार स्लीप मोड एक्टिवेट करना। स्लीप मोड एक बार एक्टिवेट हो गया, हाँ स्लीप एक्टिवेट हो गया, देखिए ना ऐसे दिख रहा है, हो गया। तो इसमें मैं एक बार बताएंगे आपको, अगर आप ट्वेंटी सिक्स में ट्वेंटी सिक्स नहीं, ये आप ट्वेंटी थ्री में सेट किया तो सात आठ घंटे में भी ऑटोमेटिकली एसी सेंस करेगा कमरे का टेम्परेचर कितना है, उसी के हिसाब से एसी नॉर्मली एक दो तीन घंटे के बाद ये टेम्परेचर इधर ले लेके आएंगे या ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन में लेके आएंगे। और उसमें क्या होता है आपका ये इलेक्ट्रिसिटी सेव हो जाता है। फिर वापस एट घंटे एट एट आवर्स वापस आराम से एसी अगर टेम्परेचर सेट टेम्परेचर धीरे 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 ये वापस जो आप जहाँ पे सेट किया उसी में लेके आएंगे वापस। तो एट आवर्स आपको एकदम ट्वेंटी थ्री में नहीं चलेगा। तो इसमें आपको कुछ सेटिंग दिया है कंपनी ने, इसको डिफ़ॉल्ट सेटिंग के अलावा कुछ सेटिंग दिया है, इसी से आपको इलेक्ट्रिसिटी बच जाएगा। स्लीप मोड एक बार प्रेस करने से आराम से आपको सो भी सकता है। ये okay okay button, okay button अगर कुछ आप मोड सेट किया या टाइमर सेट किया, इसको ओके करने के लिए बटन है। ये स्विंग बटन है, स्विंग बटन आ, जो अपना मॉडल का ऊपर डिपेंड है ये भी, क्योंकि ये स्विंग बटन दो बटन है ना, एक एसी का अंदर होते स्विंग्स ऐसा भी करने का और साइड में लगाने का, उसी का फंक्शन के लिए ये स्विंग बटन्स दिया है दोनों। आपको राइट लेफ्ट, इसमें राइट करना है तो राइट कर सकते हैं, लेफ्ट करना है तो लेफ्ट कर सकते हैं। इसमें ये दो बार आप, आप टू, वो एक बार प्रेस किया तो ऐसा हो रहेगा, फिर, फिर प्रेस किया तो ऐसा। अगर दो सेकंड आप होल्ड करके प्रेस किया तो ऑटोमेटिकली ये काम ऐसा चलेगा, यही है, ठीक है। और ये सेम ऐसे ऐसे ही है, ये भी ऐसा, ऐसा ही काम करते हैं, ऊपर नीचे दो, आप एक बार प्रेस किया तो ऐसा, फिर प्रेस किया तो ऐसा, अगर दो आप दो सेकंड होल्ड किया तो ऑटोमेटिकली ये काम करते रहेगा। यही है दोनों का फंक्शन। और टाइमर बटन, टाइमर बटन आपको टाइम सेट करने के लिए, देखिए टाइम सेट करने के लिए देखिए साइड में ऑन दिख रहा है ना और ऑफ दिख रहा है। आपको ऑफ, ऑफ करने के लिए, ऑफ करने के लिए आपको इसमें से आपको एडजस्ट कर सकते हैं। टू आवर्स के बाद एसी ऑफ होने होने के लिए टू आवर्स सेट करो, ओके कर दो। फिर हाँ आ गया। फिर क्या हो गया, ये टू आवर्स के बाद एसी बंद हो जाएंगे। और ऑन, ऑन भी है साइड में टाइमर का, और एक बार दबा दो साइड में ऑन हो गया ना। इसको भी आ, अगर एसी बंद है स्टैंड बाई में, अगर एसी अगर ट्वेंटी फाइव में चल रहा है, आपको एसी टू आवर्स के बाद, मतलब मैं टू आवर्स सेट किया ऑलरेडी पहले टू आवर्स सेट किया तो अगर दस बजे है तो ग्यारह बारह बजे एसी ऑफ होगा, बारह बजे। फिर आपको एक दो बजे ऑन करना है, ऑन करना है तो टाइमर में फिर ये ऑन में दबाना, फिर चार घंटे रख देना, चार घंटे के बाद एसी ऑन हो जाएगा। ओके, मतलब अगर आप ऑफ किया दस बजे, दस बजे ऑफ करके सेटिंग कर दिया तो दस ग्यारह बारह, बारह बजे ऑफ हो जाएगा, फिर एक दो बजे अगेन ऑन हो जाएंगे। ये एक बेहतरीन फंक्शन है जिसमें ये, इसमें आपको आ, इलेक्ट्रिसिटी को बचा सकता है। देखिए ना, अगर इसको बंद करने के लिए आपको ये डायरेक्टली ये मेन ऑफ, ऑफ करना पड़ेगा, ठीक है। टाइमर हो गया। ऑप्शंस बटन, ऑप्शन बटन में ऑप्शन बटन प्रेस किया, साइड में दिख रहे हैं ना ब्लिंकिंग, वो कंफर्ट बटन है। और इसमें एक मिनट देखिए, मैंने ऑन किया कंफर्ट बटन, फिर ओके कर दिया। ये डायरेक्टली 23 डिग्री में, देखिए 23 मतलब, और, और एक बार मैं करके दिखा देता हूँ आपको। आ, मैंने ट्वेंटी सेवन में रखा है, ऑप्शन बटन प्रेस किया, फिर मैं ओके कर दिया, डायरेक्टली 23 डिग्री सेल्सियस में जाएगा। डायरेक्टली आप 17 में सेट किया है तो भी 27 में भी 28 में भी सेट, जहाँ पे सेट किया डायरेक्टली 23 में जाएगा। वो कंफर्ट बटन है एक, ठीक है।
कंफर्ट मतलब एक कंफर्ट, हम हमारा चम, मतलब हाँ, हम लोग के लिए कंफर्ट होते हैं एक, मतलब हवा में इतना कूलिंग होने के होने में कंफर्ट होते हैं, वही है कंफर्ट लेवल है ए ट्वेंटी थ्री, ठीक है। फिर ऑप्शंस बटन मैंने दबाया, फिर ये कि ये सेल्फ क्लीन है, सेल्फ क्लीन देखिए सेल्फ क्लीन, ठीक है। ब्लिंकिंग हो रहा है ना, वो, वो ब्लिंकिंग हो रहा है, उसको ओके करने के बाद क्या होता है, अगर पाँच छः घंटे एसी चलाया, एसी पाँच छः घंटे एसी चला गया तो फिर एसी में आइस जम जाएँगे, उसको सब निकालने के लिए सेल्फ क्लीन बटन दबा दो, फिर ओके कर दो। दस मिनट में एसी ऑटोमेटिकली फैन सब चला के ये वो जितना पानी को अंदर है सबको इवापोरेट करके ये नेक्स्ट रनिंग के लिए रेडी हो जाएँगे। ये, ये सेल्फ क्लीन बटन, ठीक है। और, और एक है, हम्म, ये देखिए ना ब्लिंक हो रहा है, ये फॉलो मी है। मैंने फॉलो मी बटन दबाया, देखिए फॉलो मी बटन, फिर ओके क्या कर दिया मैं, ओके। ये क्या होता है इसमें, इसमें अभी रूम का, मेरा रूम का मेरे टेम्परेचर ये दिखाया ना, थर्टी फोर डिग्री दिखाया था। तो फॉलो मी बटन को अभी मैंने सेट किया, आ, मुझे ट्वेंटी सिक्स डिग्री सेट किया। तो ये कमरे का, हाँ सॉरी, कमरे का ट्वेंटी नाइन डिग्री है कमरे का। तो मुझे इसमें सेट करना है ट्वेंटी सिक्स। तो एसी में क्या करते हैं, ये मैं ये मैं छोड़ दिया, ये पे छोड़ दिया तो आप इधर, इधर आपका यूनिट सेट किया होगा, तो ये राइट साइड में रखा है, तो ये राइट साइड में एसी फेंकेगा, हवा फेंकेगा, क्योंकि इधर इसमें मैं जो सेट किया, ये रूम का टेम्परेचर दिखा, दिखा रहा है ट्वेंटी नाइन, एसी मैंने, मैंने सेट किया था कितना, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स डिग्री इस एरिया में ट्वेंटी सिक्स डिग्री जल्दी करना है। तो ये एसी ने सेंस करेगा इधर, इधर टेम्परेचर कितना है, मेरे एरिया में ट्वेंटी नाइन है तो मुझे ट्वेंटी सिक्स करना है। तो हर तीन मिनट में एसी मेरा यूनिट में सिग्नल भेजते रहेगा टेम्परेचर के हिसाब से। तो इधर जोर से हवा फेंकेगा, इस एरिया को ठंडा करेंगे। तो अगर ये जहाँ पे सेटेड टेम्परेचर में आ गया ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में आ गया, तब एसी फिर ये रिमोट सिग्नल यूनिट को भेजेगा, हाँ हो गया टेम्परेचर करके, तब इधर टेम्परेचर नॉर्मल हो जाएँगे, ये बंद होगा। ये जहाँ पे भी रखोगे, रखोगे ये आपको उधर का टेम्परेचर पता चलेगा, और ये, ये रिमोट से, ये डिस्प्ले से आपको वो रूम, रूम का टेम्परेचर पता चलेगा, ठीक है। सेंस करेंगे इसे। तीन ऑप्शंस।
ये और ये बटन सुपर, ये सुपर दबाने से आपको डायरेक्टली 17 डिग्री सेल्सियस में जाएँगे, आपको एकदम फटाफट कूलिंग 17 डिग्री में एसी करेगा कमरा। ये डू नॉट डिस्टर्ब बटन है, इसमें प्रेस करने पे क्या होता है, आ, इसमें प्रेस करने से एसी साइलेंट हो जाएँगे। अगर एसी के अंदर से कुछ आवाज़ आ रही है, तेज से हवा चल रहा है, ये सब एकदम साइलेंट में चला जाएगा। ये फेवरेट बटन है रीसेट करने के लिए, एसी को रीसेट करना है फेवरेट बटन से। जो जहाँ पे पहले मैंने जो सेटिंग किया, देखिए प्रश्न से मैं 24 में रखा था, वो 24 में आ गया। है कूल मोड सब, इसको एक बार प्रेस करने से, दो बार प्रेस करने से एसी रीसेट हो जाएँगे favourite button. Okay friends, thank you for watching my video.